KashiVishwanath कॉरिडोर का इनॉग्रेशन खुद वડાप्रधान नरेंद्र मोदी ने किया था, लेकिन इसमें आर्किटेक्ट की महत्व की भूमिका अमदावाद के आर्किटेक्ट वीरेन भाई ने भी निभाई है। वीरेन भाई त्रिवेदी हमारे साथ मौजूद है। यहाँ पे जो आर्किटेक्ट का जो मेन काम है, प्रिंसिपल काम है, वो बीमल भाई ने किया था, लेकिन Virendra Trivedi ने अहम भूमिका आर्किटेक्ट के तौर पे निभाई है। हम उनसे रूबरू होने का प्रयत्न करेंगे। सर, स्वागत है आपका ETV Bharat में।
Thank you very much.
Sir, किस तरह का ये काम रहा? इसमें जो पूरा काम था सब आर्किटेक्ट का, उसमें आपका काम क्या था और उसमें आपने किस तरह से कामगिरी की थी?
ये जो पूरा कॉरिडोर जो बना है, कॉरिडोर में जो मेन परिसर का जो भाग है, जिसमें, अ, उसको 75 मीटर बाय 42 मीटर का जो पूरा जगह है उसको डेवलप करना था और उसको इस तरीके से डेवलप करना था कि जिसमें पुराना आर्किटेक्चर को बरकरार रखते हुए उसको हम इस तरीके से डिज़ाइन करें कि लोगों को ऐसा नहीं लगे कि इसको पुराने आर्किटेक्चर को ख़त्म कर दिया है। तो हमने वहाँ पे जी गए और वहाँ पे जाके पुराने आर्किटेक्चर के आर्किटेक्ट को स्टडी किया, वहाँ के सब फोटोग्राफ्स लिए, वहाँ के सब डायमेंशन लिए, फिर उसके ऊपर से हमने ये पूरा कॉरिडोर का डिज़ाइन कॉन्सेप्ट सोचा और बनाया, जिसमें पूरे ये, अ, जो भी डायमेंशन है उसमें एक ज्ञानवापी करके जो जगह थी उसको हमें वैसा का वैसा रख के उसको टच नहीं करते हुए पूरी कॉरिडोर या पूरा जो परिसर है उसको डेवलप करना था। उसको हमने डेवलप किया। उसमें 71 बेस अलग-अलग बनाए, जिसमें, अ, एक बेस करीब 6 फुट 7 इंच चौड़ाई का और 12 फुट की डेप्थ का है। अ, पहले जो भी जो ये थे वो बहुत, अ, अनइवन, छोटे मोटे इधर उधर वो ऐसे वैसे थे। उसको बढ़िया तरीके से मेन मंदिर को ध्यान में रखते हुए और मेन गेट को गंगा के साथ किस तरीके से उसको जोड़ा जाए, उस तरीके से इसको सोच के पूरा कॉरिडोर की डिज़ाइन बनाई है, जिसमें 4 मेन गेट है, उसके अलावा एक 71 बेस है, जिसमें पुराने जो मंदिर थे उसके उससे वैसे 7 मंदिर को अगेन उसको वहाँ पे स्थापित किया है।
ये जो आपने किया मेन गेट है, उसके अलावा और क्या-क्या डिज़ाइन किया आपने?
मेन गेट के अलावा ये जो 71 जो बे बनाए उसमें जो बाहर का उसका आर्किटेक्चर है, उसकी बाहर, अ, अंदर का जो, अ, पीलर, आर्च, उसके ऊपर के मोल्डिंग्स, उसकी बाहर की जो दीवार जो पहले बहुत सामान्य जैसी दीवार थी उसको भी हमने बहुत ज़्यादा एलिब्रेट किया, उसमें लाइटिंग वाइटिंग करके उसको और खूबसूरत बनाने का ट्राई किया है। इसके अलावा पूरे कॉरिडोर के अंदर जो, अ, 71 बेस है उसमें से ट्वे-, 22 बेस के अंदर, अ, अ, मोल्ड एम्बोज वर्क में पैनल्स बनाए गए हैं जो भगवान शंकर को रिलेटेड है। वो भगवान शंकर का काशी के साथ क्या संबंध था उसको दर्शाते हुए ये सब पैनल्स बनाए गए हैं। इसके अलावा वहाँ पे ट्वेंटी फाइव ऐसे पैनल्स बनाए गए जिसमें भगवान शंकर की भक्ति कैसे की जाए और भक्ति में जो जो मेन मेन श्लोक्स है और उसके जो भगवान शंकर को भजने के जो तरीके हैं उसको उसमें आवरण आवृत किया है।
मेन जो आर्किटेक्ट का काम रहता है उसमें बहुत सारा, अ, क-, बहुत सारी मेहनत लगती है। जैसे कि स्केच बना स्केच बनाने के लिए, अ, स्केच बनाने से लेके सब कुछ उसमें आ जाता है। जैसे आपने इसमें कितने स्केच बनाए होंगे ज-, ये कॉरिडोर के या दर, ये जो मेन गेट है उसके?
स्केच तो हमने कहीं बनाए, लेकिन मेन जो था वो अंदर का जो आर्किटेक्ट का जो था, जो पुराना आर्किटेक्ट था, उसको हमने सब उसके डायमेंशन लिए, उसको रीड्रॉ किया, फिर उसको ये अपनी नई साइज़ के अंदर फिट किया उसको, तो वो वो उसको बनाया। फिर उसके सब ड्राइंग्स हम बनाते हैं, फिर उसको one one is one is to one के ड्राइंग में बना के उसको फिर कन्वर्ट करना पड़ता है।
ये पूरे काम में कितना समय लगा होगा? दिन लगे, महीने लगे, क्या लगा?
आ, मेरा काम देखा जाए तो कम से कम करीब छः एक महीने का होगा। वैसे सब उसको जोड़ा जाए तो वैसे तो पार्ट पार्ट में किए, और ये प्रक्रिया कभी बंद नहीं रहती। एक कम कंप्लीट होता है तो उसके साथ में दूसरा होता है, दूसरे के साथ में तीसरा होता है, और आखिर में तो हमने वो घाट के ऊपर जो गेट बना है, जो सबसे बड़ा गेट जिसमें से मोदी साहब एंटर होके पूरे चल के वहाँ से आए थे, वो गेट का भी डिज़ाइनिंग बिमल भाई ने फिर कहा कि ये भी आप देखो, तो वो भी हमने किया है।
तो ये वड़ा प्रधान की डिमांड थी कि ऐसा गेट होना चाहिए, उसमें ये रचना होनी चाहिए एक आर्किटेक्ट के हिसाब से।
नहीं, वड़ा प्रधान की ऐसी कोई डिमांड नहीं थी। वड़ा प्रधान का एक सूचन था कि भाई कोई भी आदमी गंगा से आता है तो कोई एक गेट से अंदर एंटर होता हुआ अंदर आ रहा हो, ऐसा उनकी सोच होगी, ऐसा लग रहा है। क्योंकि वो जो भी बातें हुई थी वो बिमल भाई के साथ हुई थी, मुझे इतना उसमें ध्यान नहीं है। जब उनका कोई सुझाव होगा तभी तो ये सब कुछ बना है और एक गेट का भी प्लानिंग हुआ।
काशी विश्वनाथ की अलग एक पहचान है जिसमें हेरिटेज है, हेरिटेज से लेके सब कुछ जो वहाँ पे, वहाँ की जो, अ, जो परंपरा है वो भी वहाँ पे रिफ्लेक्ट होती है क्या? उसमें आपने एक, अ, डिज़ाइन में से वहाँ पे रिफ्लेक्ट किया है एज ए आर्किटेक्ट के तौर पे?
हमने क्या किया है कि हो सके वहाँ तक जो पुराना आर्किटेक्ट था और पुरानी उनकी पैनल्स थी, जो राइटअप थे, उसको वैसा का वैसा, लेकिन उसको अच्छी तरीके से कंपाइल किया है। पहले इधर उधर ऐसे वैसे ऊपर नीचे कहीं पे भी लगा हुआ था, तो उसको रखते हुए ही सब किया है।
जैसे, जैसे ये काम करने से पहले आप वहाँ पे काशी में घूमे हो, आपने फोटोग्राफी की हो, और उसके बाद ये, ये और क्या-क्या मतलब ऐसे आपने प्रैक्टिस की होगी या मेहनत की होगी इसके लेके?
हाँ, हम पहले गए, फिर जब भी बिमल भाई से बात हुई तो बिमल भाई ने पहले यही बताया कि भाई आप वहाँ पे जाओ, वहाँ का आर्किटेक्चर को पहले स्टडी करो। तो हम वहाँ गए, उनके आर्किटेक्चर को स्टडी किया, पूरे घाट में घूमे, घाट में भी इधर से उधर तक, और, और भी वहाँ जो भी छोटे मोटे जो भी मंदिर थे और ये मेन मंदिर जो भी थे और मंदिर के पास में जो और मंदिरें थे, वो सबको देखा और सबका स्टडी किया ये बनाने से पहले। उसी के नतीजे पे ये फिर डिज़ाइन किया हुआ है।
KashiVishwanath में जो आपने ये काम किया, इसके अलावा आप, आपके अपने देश और विदेश में ऐसे कौन से आर्किटेक्ट के लगते, आर्किटेक्ट के रिलेटेड जो काम किया है वो क्या है और उसकी क्या विशेषता है?
इसके अलावा जो मेन मैंने जो काम किया है उसमें दिल्ली का अक्षरधाम मेरा मेन मॉन्यूमेंट है, जो मुझे प्रमुख स्वामी महाराज ने सौंपा था। और उसमें ऐसा समझो कि मेरी जितनी भी आर्ट या सोच या जो भी कुछ था वो मैंने पूरी उसमें डाल दी है। और इसीलिए तो वो ऐसा दिख रहा है कि भाई इतना नया होने के बावजूद भी लोग आज इसको इतना अप्रिशिएट कर रहे हैं। तो उसमें जितना भी हम, मेरे से जितना भी उसमें आर्किटेक्चर या आर्ट या उसका कुछ भी भाग ऐसा छूट नहीं जाए कि ऐसा नहीं लगे कि उसमें कुछ बाकी रह गया है। तो वो अक्षरधाम में भी पूरी अंदर से, जैसे कि आप अंदर अक्षरधाम में एंटर होते हुए तो उसकी स्क्रीन है, फिर उसका पहला गेट है, फिर दूसरा मयूर गेट है, फिर मेन मॉन्यूमेंट है, तो वो सारे कोई मैंने डिज़ाइन किया है।
और इसके अलावा क्या अक्षरधाम के अलावा?
हाँ, अक्षरधाम के अलावा भुज में एक अभी सात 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 आठ साल पहले एक नया स्वामीनारायण मंदिर बना है। अभी एक अंजार में भी एक मंदिर बना है। और इसके अलावा भावनगर के पास एक नया मंदिर अभी बन रहा है। और दूसरा वहाँ पे एक वाक्य हनुमान करके एक जगह थी, वहाँ पे भी दो मंदिर बनाए हैं। इसके अलावा मंडार में एक मंदिर बनाया है। उसके अलावा दिल्ली के आसपास मैंने बहुत से मंदिर बनाए हैं, जैसे रोहिणी में है, शाहदरा में है। एक मेरे ग्रैंडफादर के साथ मैंने एक वल्लभ स्मारक करके मॉन्यूमेंट है जो जीटी करनाल रोड पे, उसमें पूरा ही करीब करीब उनके साथ रह के मैं मैंने ये सब ड्राइंग्स ये सब बनाए और सीखा वहीं से हूँ मैं, उनके पास से ही। उसके अलावा अष्टापद करके एक जगह है हस्तिनापुर में, वहाँ पे भी वो अष्टापद पर्वत का पूरा एक किया। इसके अलावा लंदन में कृष्णा मंदिर एक है जो वेस्ट ब्रोमिच में आया है, उसका भी मैंने आर्किटेक्चर किया है। और लंदन के आसपास तीन गुरुद्वारा, बहुत बड़े बड़े गुरुद्वारा हमने बनाए हैं, मैंने डिज़ाइन किया हुआ है। और इंग्लैंड के अलावा अमेरिका में, यूएसए में भी करीब छः से सात जैन मंदिरों का डिज़ाइनिंग मेरे हाथ से हुआ है।
ये प्रोजेक्ट जो आपने अभी तक किए हैं, लेकिन आने वाले कोई प्रोजेक्ट है जो महत्व के प्रोजेक्ट हो जिसमें आप एज ए आर्किटेक्ट काम करने वाले हो?
आने वाले तो वैसे बहुत से प्रोजेक्ट है, जिसमें से एक अभी भावनगर में स्वामीनारायण मंदिर बन रहा है, दूसरा भावनगर के पास ही एक सोनगढ़ करके जो कांजी स्वामी की भक्ति भूमि रही है, वहाँ पे एक बहुत बड़ा मॉन्यूमेंट बन रहा है। वो भी पूरा रेगुलर मंदिरों से बिल्कुल अलग चीज़ है। वो जब बन के पूरा होगा तो लोग देखेंगे। एक यहाँ पे गुजरात में लिमड़ी करके एक जगह है, वहाँ पे एक कृष्ण मंदिर बन रहा है, वो भी अभी करीब कंप्लीट होने का तैयार है। और इसके अलावा मध्य प्रदेश में नेमावर में अभी एक नया मंदिर बन चुका है। और विदिशा, नेमावर, भोपाल, नागपुर, ऐसे कई प्रोजेक्ट है, कुछ तो मुझे मुझे याद भी नहीं होंगे और उसका काम चल रहा है। उसके अलावा एक नया प्रोजेक्ट अभी मध्य प्रदेश में आ रहा है, अभी उसके लिए मैं आपको कुछ ज़्यादा बता नहीं सकता हूँ, लेकिन आएगा तो सबको पता चल ही जाएगा।
एक आर्किटेक्ट के तौर पे जब भी किसी जगह पे काम करना होता है, जैसे काशी विश्वनाथ है, ठीक है, वो एक पुरानी जगह है, तो सबसे पहले क्या जहन में आता है एक आर्किटेक्ट के तौर पे कि इसमें ये होना चाहिए, इसमें ये होना चाहिए, वो थॉट कैसे आता है और वो थॉट क्या है?
जब भी कोई भी आर्किटेक्ट कोई भी डिज़ाइन करता है तो पहले वो वही देखता है कि वो कहाँ बन रहा है, वो उसका लोकेशन क्या है और वहाँ का पुराना आर्किटेक्चर कहाँ क्या रहा होगा। तो जो भी हम जो भी चीज़ हम बनाते हैं वो उसी को रिलेटेड बनाने की हम ट्राई करते हैं। तभी तो ऐसा लगता है कि एक गुरुद्वारा है तो गुरुद्वारा का पूरा आर्किटेक्चर अलग है, अपना हिंदू मंदिर है तो उसका पूरा आर्किटेक्चर अलग है, फिर स्वामीनारायण मंदिर देखो तो उसकी एक खुद एक अलग पहचान है, उनका एक फिक्स पैटर्न होता है कि हमें ऐसा चाहिए वैसा चाहिए। जबकि मॉन्यूमेंट होता है तो मॉन्यूमेंट की एक पूरी अलग डिमांड होती है कि हमें ऐसा मॉन्यूमेंट चाहिए कि ऐसी ऐसी चीज़ बनानी है। तो सबसे पहले वहाँ की लोकेशन को देखना पड़ता है, वहाँ का आर आर्किटेक्चर को पहले स्टडी करना पड़ता है जब भी ये कुछ नया कोई प्रोजेक्ट बनाना हो तो।
जी, ये थे Virendra Trivedi जिन्होंने काशी विश्वनाथ में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। Double C Rathod, ETV Bharat, Ahmedabad.
સતત ચોવીસ કલાક સમાચાર જોવા માટે ડાઉનલોડ કરો ETV Bharat એપ.